Hello class 3 students. Today we will do question answer and exercise of poem The Fly. Students, इसके एक्सप्लेनेशन हिंदी में मेरे ऑलरेडी चैनल पर अपलोड है, जिसके लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी, जिससे कि आपको एक्सप्लेनेशन ढूंढने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो आइए आज हम स्टार्ट करते हैं इसके Question Answer और exercise. First of all we do understand the poem, जिसमें हमारा ए है cross out the wrong word in this sentence, write the correct words to the fly. पहला हमारा सेंटेंस है a rose bud looks like a prickle. Rose bud कैसे लगता है? प्रिकल के जैसे लगता है, तो ये हमारा रॉन्ग वर्ड है। रोज़ बर्ड जो है फेदर बेड के जैसे लगता है। आप यहाँ पर feather bed, F E A T H E R B E D bed, feather bed यहाँ पर आप लिखेंगे। सेकंड सेंटेंस है a prickle looks like a fly. जो प्रिकल है वो कैसे लग रहे हैं, तो वो जो है प्रिकल यहाँ फ्लाई आपका रॉन्ग वर्ड है, वो आपके स्पेयर जैसे लग रहे हैं। जो उसके कांटे हैं रोज़ के, रोज़ बड के जो कांटे हैं वो कैसे लग रहे हैं, वो स्पेयर के जैसे लग रहे हैं। वो भाले, भाल जो भाला होता है, नुकीली चीज़, नुकीला औजार, वो उसके जैसे लग रहे हैं। A grains look like golden wire. तो गोल्डन वायर के जैसे कौन लग रहा है, ग्रेन लग रहा है? नो, ये हमारा रॉन्ग वर्ड है। हमारा करेक्ट वर्ड है हेयर। जो बाल हैं वो गोल्डन वायर के जैसे लग रहे हैं। नंबर फोर सेंटेंस है a spear look like a hill. Hill के जैसे कौन लग रहा है, ऊंची पहाड़ी के जैसा स्पेयर लग रहा है? नहीं, ये हमारा रॉन्ग वर्ड है। A a loaf of bread, a loaf of bread जो है, जो ब्रेड का ढेर है वो कैसा लग रहा है, हिल के जैसा, एक लॉफ्टी हिल, ऊंचे पहाड़ी के जैसा लग रहा है। A wasp look like salt. जो वॉस्प है वो सॉल्ट के जैसा लग रहा है? नो, हमारा सही सेंटेंस है, इसमें जो रॉन्ग वर्ड है वो है सॉल्ट। जो वॉस्प है वो क्रूएल लिपर्ड के जैसे लग रहा है। आपने उसमें पोएम में पढ़ा था ना कि जो वॉस्प, वॉस्प मतलब ततैया, ततैया एक फ्लाई को लिपर्ड जैसी खूंखार लग रहा है। हमारा सेकंड है बी ऑप्शन है आंसर दिस क्वेश्चन, जिसमें हमारा पहला क्वेश्चन है how do small things look to a fly. Fly को, मक्खी को जो स्मॉल थिंग्स होती हैं वो कैसी लगती हैं, तो इसका आंसर अपनी कॉपी में नोट डाउन करिए। Fly is a very small creature.
So all things appears very large for it, like a rosebud would like a feather bed and its thorn like a spear etcetera. मतलब जो फ्लाई होती है, जो मक्खी होती है, वो बहुत ही स्मॉल क्रिएचर होती है, बहुत छोटा जीव होता है। तो उसको जो चीज़ें होती हैं ना, जो वर्ल्ड में और भी चीज़ें हैं, उसके आसपास की जो चीज़ें हैं, वो सारी की सारी उसको बहुत बड़ी दिखती हैं। जैसे कि जो रोज़ बड होती हैं, जो गुलाब की कलियाँ होती हैं, वो उसको फेदर बर्ड जैसे जो है बर्ड्स के जो फेदर होते हैं, पंख होते हैं, वो पंखों का मुलायम बेड जैसा लगता है। कौन? क्या? रोज़ बड। और जो उसके कांटे होते हैं, जो रोज़ के कांटे होते हैं, वो उसको स्पेयर भाले के जैसे लगते हैं आदि। और ऐसी चीज़ें जो उसके आसपास हैं वो उसको काफ़ी बड़ी दिखती हैं। सेकंड क्वेश्चन है, what would a dew drop look like a fly? Fly को ड्यू ड्रॉप कैसे दिखता है या कैसे दिख सकता है? Answer, a dew drop would look like a glass to a fly as it has a mirror like surface. जो ड्यू ड्रॉप होता है उस वो जो है फ्लाई को एक ग्लास के जैसे दिखता है, एक आईने के जैसे दिखता है, क्योंकि जो फ्लाई होती है ना, उसको लगता है कि वो एक मिरर है और मतलब जैसे कि जो है जो ड्यू ओस की बूंदें होती हैं वो ग्लासी सरफेस की होती है ना, तो इस वजह से जो है उसको वो ग्लास के जैसे, शीशे के जैसे वो दिख रहे होते हैं। What do mustard seed look like to fly? Mustard seed जो है फ्लाई को कैसे लग रहे हैं? The mustard seeds would look as big and threatening as burning coals. जो मस्टर्ड सीड्स हैं वो फ्लाई को बहुत बड़े लगते हैं, इतने बड़े लगते हैं कि वो उस, उसको ऐसा लगता है कि कोई जलता हुआ कोयला है, वो देख के बिल्कुल से वो डर खाती है, भय खाती है। तो मस्टर्ड सीड्स उसको इतने बड़े लगते हैं जैसा कि कोई जलता हुआ कोयला हो, उसको देख के वो डर जाती है। What does the poet compare salt to? जो पोएट होते हैं वो सॉल्ट को कैसे कंपेयर करते हैं, किस चीज़ से कंपेयर कर रहे हैं? The poet compare salt with herd of grazing white lambs because both salt and lambkins are white in color. Poet salt को या सॉल्ट के जो छोटे छोटे कण होते हैं उनको जो है वो लैम्प के मतलब जो मेमने होते हैं, भेड़ के जो बच्चे होते हैं, तो वो उनके जो है झुंड के जैसा उनको कंपेयर कर रहे होते हैं। क्यों? क्योंकि जो लैम्ब और सॉल्ट दोनों के कलर कैसे होते हैं, वाइट ही होते हैं, तो उनके वाइट कलर की वजह से पोइट उनको सॉल्ट को लैम्पकिन के से कंपेयर कर रहे हैं।
हमारा बी सेक्शन कंप्लीट हो गया है। अब हम डी सेक्शन पे चलते हैं, जो कि हमारा है read these lines and answer the questions, जिसमें हमारा पहला सेंटेंस है how large unto the tiny fly must little things appear. इस सेंटेंस पे या इन लाइनों में जो पहला क्वेश्चन बनता है वो है why do things appear big to the fly. Fly को सारी चीज़ें इतनी बड़ी क्यों दिखती हैं? तो इसका Answer है because it is a very small creature, hence those things appears very large to the fly. चूँकि वो एक सब बहुत स्मॉल क्रिएचर होती है, बहुत छोटा जीव होती है, तो इस वजह से सारी चीज़ें उस मक्खी को बहुत ज़्यादा बड़ी दिखती हैं। Question B, name any two things from the poem that appears large to the fly. तो the two things from the poem that appears large to the fly are the rose bud looks like a feather bed and mustard seeds look like as big as burning coals. मतलब जो रोज़ बड होती हैं, जो गुलाब की कलियां होती हैं, वो उसको फेदर बेड के जैसे लगती हैं बड़ी बड़ी, और जो मस्टर्ड सीड्स होते हैं, मस्टर्ड सीड्स कितने छोटे छोटे से होते हैं, वो उसको इतने बड़े लगते हैं जैसे कोई जलता हुआ कोयला। हमारा सेकंड सेंटेंस है as lambkin to a shepherd. इसका पहला क्वेश्चन है इस सेंटेंस में, इस पोएम की इस लाइन पे जो पहला क्वेश्चन बना है, what are lambkins compare to. Lambkins को किससे कंपेयर किया गया है? तो lambkins compared with salt. Lambkins को सॉल्ट की वजह से, सॉल्ट से कंपेयर किया गया है। क्यों? क्योंकि दोनों के कलर क्या हैं? वाइट हैं। How do lambkins seem to the shepherd. Shepherd को लैम्पकिन्स कैसे दिखते हैं? The shepherd seems to lambkins as white as salt. Shepherd, shepherd यहाँ पर फ्लाई को कहा गया है, मधुमक्खी, सॉरी मक्खी को कहा गया है। तो shepherd seems to lambkin as white as salt, मतलब लैम्पकिन को वो नमक की तरह या नमक को वो लैम्पकिन की तरह वाइट ही देखता है। हमारा डी सेक्शन कंप्लीट हो गया है। Read these line and answer the question. हम ई सेक्शन में चलेंगे जो कि है read these rhyming words from the poem, tick the word that rhyme with each other. इसमें आपके कुछ वर्ड्स दिए गए हैं पोएम से, कुछ राइमिंग वर्ड्स दिए गए हैं लाइक अपेयर, स्पेयर। आपके यहाँ दो कॉलम दिए गए हैं जिसमें कि आपको इसमें से जो करेक्ट वर्ड है, इससे जो मैच करता है राइमिंग वर्ड से, उसका जो नेक्स्ट राइमिंग वर्ड होना चाहिए वो क्या होना चाहिए। ए है हेयर, बी है बेयर। तो स्पेयर, अपेयर, स्पेयर और उसका जो राइमिंग वर्ड बनता है वो है ए, हेयर। तो आप ए के सामने टिक करिए। सेकंड है वायर, फायर। तो इसमें जो आपका ऑप्शन दिया गया है ए है सेंटर, बी है टायर। तो वायर फायर का जो राइमिंग वर्ड है वो है टायर। तो आप बी के सामने इसको टिक करिए।
So students, poem The Fly के Question Answer और एक्सरसाइज कंप्लीट हो गए हैं। एक्सप्लेनेशन ऑलरेडी मेरे चैनल पर अपलोड है, जिसको कि आप मेरे लिंक के थ्रू आप जाकर देख सकते हैं। अगर मेरा एक्सप्लेनेशन और मेरे एक्सरसाइजेज Question Answer आपको पसंद आते हैं तो please like, share and subscribe my channel and share with your classmate. Thank you.